पूरा आपको धर्मशास्त्र और पुराण है जितने उसको फेंकना पड़ेगा फिर।
हम्म।
उसमें बटा बटा सब खाली बटा ही हुआ है।
नहीं उससे तो सर फिर ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र सात सौ तैतालीस जातियाँ उनकी उपजातियाँ बांटा फिर तो।
हज़ारों जातियाँ उपजातियाँ। कुछ लोग तो वर्ण व्यवस्था में नहीं है अछूत लोग।
हाँ।
हम्म। तो उसको कौन बांटा था?
किसने ये एहसास दिलाया कि तुम चमार हो तुम भंगी हो तुम खटीक हो तुम पासी हो तुम धानक
जवाब वही देना। हाँ। हम अपने से थोड़ी अपना जात लिख लिए हैं। आप अपने से थोड़ी लिखे हैं। तो जो बांटा है उसको तो राष्ट्र से माफ़ी मांगनी चाहिए देश से इस मुल्क से माफ़ी मांगनी चाहिए कि हमने ऐसा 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 बांटा। मतलब ऐसी अमानवीय व्यवस्था दुनिया में नहीं होगी कि किसी के छाया से छूत लग जाती हो। हम्म, मटका गले में टंगा हुआ है झाड़ू पीछे लगी हुई है ऐसे दुनिया में कहीं सुना है आपने? तो किसने बांटा है? उसको माफ़ी मांगे पहले देश से पूरे से। छः सौ बहत्तर साल Muslim रूल रहा। आप पूछे कि जितने Muslim रूल में दरबारी लोग थे जो उनके नवरत्न में थे उनके जागीरदार उनके जागीरदार थे मनसबदार थे सेनापति थे वो कौन लोग थे? जो मुसलमानों का डर दिखा रहे हो तो मुसलमानों के कैबिनेट में कौन था उस समय? तब ना पता लगेगा। डराते हो इधर Dalit पिछड़ों को और उधर बैठ के जो है ना सेवई या बिरयानी चापते हो हैं? उधर बैठ के जब सरकार अभी बता औरंगज़ेब मान लो कि विजुलाइज करो कि औरंगज़ेब का शासनकाल है तो जो बटोगे कटोगे कहाँ रहेंगे? उस उनके उनके टीम में रहेंगे। पहले इनसे पूछिए कि महाराष्ट्र में शिवाजी का जो राज तिलक हुआ था तो किन लोगों ने राज तिलक करने से मना किया था? मुसलमानों ने मना किया था अंग्रेज़ों ने मना किया था। जरा पता करवाए कि राज तिलक करने से मना किया था उनको काशी से गंगा भट्ट को बुलाना पड़ा था। और गंगा भट्ट बहुत सारे पैसे लिए थे और पाँव के सबसे छोटा उंगली होता ना उससे राज तिलक किया था। तो या तो RSS बोले कि वो ठीक था BJP बोले कि ठीक था नहीं तो माफ़ी मांगे। कि शिवाजी को अपमानित किसने किसने बांटा था शिवाजी को? ये तो विपक्ष को उठाना चाहिए ना। बोलना चाहिए कि उसके लिए स्पष्टीकरण दे कि जो हुआ था वो ठीक हुआ था। ठीक हुआ था तो अपने आप स्पष्ट हो जाए किसने बांटा था। ये तो अच्छा ही बात बोले कि बटोगे तो कटोगे तो Dalit जात जात की पार्टी बन रही है। पिछड़ों में भी जात जात की पार्टी बन रही है। तो जब आप बट गए तो कट गए। आपके पूरे निजीकरण हो रहा है नौकरी खत्म शिक्षा खत्म भारत पाँच ट्रिलियन इकॉनमी बनने जा रहा है। लेकिन भारत जब गरीब था तब उस समय फ्री में शिक्षा मिल रहा था। दलितों को वजीफा फेलोशिप फ्रीशिप सब मिल रहा था। तो ये फाइव ट्रिलियन में महंगा क्यों हो रहा है एजुकेशन?
सरकारी स्कूल खास्ता हाल क्यों है? ये तो दलित पिछड़ों के लिए अच्छा बोला है उन्होंने। बटे थे तो देख लो हालत क्या हुआ। जो चालीस साल पहले स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव चल रहा था, तीस साल पहले, पैंतीस साल पहले, और जो आपको स्पेशल कंपोनेंट प्लान आया था वो सब उड़ गया, हवा में चला गया। तो बट बट के खाली एम एल ए MP राजनीति करते रहो। आपका मिडिल क्लास का जो फॉर्मेशन हुआ था, चंदा देने वाला, चंदा देने वाला जिसके चंदे पे बहुत लोग पलते बढ़ते हैं, वो तो इसी सरकारी उपक्रमों से हुआ था ना, पब्लिक सेक्टर यूनिट से हुआ था ना। अब नौकरी खत्म, चंदा खत्म, धंधा खत्म, जाओ।
तो आप ये कह रहे हो कि वो सही कह रहे हैं कि बटोगे तो कटोगे।
बजट दिखा रहा हूँ। हाँ, तो दलित पिछड़ों को समझ लेना चाहिए, बटे तो कटे,
हाँ, कि अगर अगर आप इकट्ठा रहोगे तो ठीक रहोगे।
तो सारे अधिकार आप खत्म। देखिए बजट में कितना है चौबीस पच्चीस में अड़तालीस लाख बीस हज़ार पाँच सौ बारह करोड़। इसमें एससी को कितना मिला है? एक लाख पैंसठ हज़ार चार सौ तिरानवे crore, three point four three percent only. Schedule tribe को कितना मिला है? एक लाख बत्तीस हज़ार दो सौ चौदह करोड़ रुपए एस टी को मिला है। ये कितना परसेंट है? Two point seven four percent. और ये भी उनके कल्याण के लिए खर्चा नहीं हुआ, अलग अलग डिपार्टमेंट में इसको डाइवर्ट कर देता है। कितना होने चाहिए थे? सात लाख पंचानवे हज़ार तीन सौ चौरासी करोड़ शेड्यूल कास्ट के लिए और तीन लाख पंचानवे हज़ार दो सौ इक्यासी करोड़ शेड्यूल ट्राइब के।
शेड्यूल ट्राइब के लिए।
इस पर कोई आवाज़ बुलंद हो रही है? तो बटे हुए तो देखो पता भी नहीं लगा तुम्हारा, हल्के से नीचे से काट लिया। शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के उत्थान के लिए पैसे खर्च होने हैं, इसमें कोई दलित समाज में ये बहस है? कहीं बहस सुना ना?
नेता ने, नेता भी नहीं बोल रहा है कोई।
वो तो सी एम पी एम बनने लगा तो कर लेगा एक ही दिन में, तब तक पूरा सिस्टम ही खत्म हो जाएगा, है ना। खेत में भेजने के मजदूर बनाने की तैयारी चल रही है पूरा। हम लोग जो लड़ रहे हैं, पूरा जो लड़ाई संघर्ष कर रहे हैं अपने व्यक्तिगत कॉस्ट पे ना, उसका नुकसान हम उठा रहे हैं ना। मेरा कोई ज़मीन है ही नहीं, तो ज़मीन की लड़ाई है ही नहीं, तो वैचारिक लड़ाई है। मुझे दिख रहा है कि दलित, देखिए पिछड़ों के पास तो थोड़ा ज़मीन भैंस गाय वगैरह है, है ना, वो तो अपना हिसाब किताब देख लेगा। ये दलित लोग कहाँ जाएगा? एक सरकारी नौकरी से ही तो बना था ना सब कुछ, और उसके पीछे था शिक्षा और अफर्मेटिव एक्शन, आरक्षण। जब दोनों खत्म हो गया तो तुम करोगे क्या? तुम्हारा तो ढाबा भी नहीं चलेगा। भाई Muslim लोग तो एकदम खोल लेगा अपना ये बिरयानी ढाबा, उसका एक पॉपुलेशन है, वो अपना मेहनत कर अपना कर रहा है ना भाई।
बिरयानी का ढाबा,
करीम खोल लेगा, अल जवाहिर खोल लेगा, शाही दरबार रेस्टोरेंट खोल लेगा, तो वहाँ तो लोग जाएगा भी, Hindu भी जाता है खाने। तुम तो ढाबा भी खोलोगे तो कोई खाएगा कि नहीं खाएगा गारंटी नहीं।
चमार के ढाबे पर कौन जाएगा साहब चाय?
फिर ये ये सोचना है ना, समाज को आगाह कर रहा हूँ कि अनरियलिस्टिक ड्रीम्स मत देखो, ख्वाब मत पालो, जो है वो भी चला गया। बाबा साहब ने इतने मेहनत से जो कुछ दिया था वो कहाँ बचा हुआ? रिजर्वेशन कुछ दिन कागज़ में रहेगा, सर्टिफिकेट लगेगा, घर में टांग लेना कि रिजर्वेशन हुआ करता था। हमारे दादा स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ा करते थे, टांग लेना सर्टिफिकेट बना के, तब पता लगा। अभी ज़्यादा नहीं, दस साल ठहर जाओ, दस साल में ही होना है। ये तो मैं बजट का आंकड़ा दे रहा हूँ ना।
हम्म।
दिल्ली में कोई बच्चा, गरीब घर का बच्चा पढ़ सकता है, scholarship कहाँ चला गया, एब्रॉड का scholarship कहाँ चला? मेरे पास मैसेज आते हैं कि मेरे लिए क्राउड फंडिंग कर दीजिए, क्राउड फंडिंग कर दीजिए। तो मिला जुला के जो हालत है बहुत बेहद ख़राब है, नाजुक स्थिति में है। अभी दलित समाज, मैं तो दलित को ही कहता हूँ कि दलित समाज जो राजनीति का नशा पाला है ना, सबको खाली M L A M P बन के करोगे क्या? कोई एजेंडा, पॉलिसी, मैनिफेस्टो है? बिना बने हुए भी लोग लड़ सकते हैं। हम लोग तो कुछ भी नहीं ना किसी से लेते हैं, लड़ते हैं कि नहीं? रोस्टर का आंदोलन जीता कि नहीं? S C S T act में लो, लोग ही लड़े।
सर, जो बात आप कह रहे हैं कि एस सी एस टी का जो बजट जो है वो ख़त्म कर दिया गया, विपक्ष भी इसको मुद्दा नहीं बना रहा है, विपक्ष भी नहीं बोल रहा है आप शेड्यूल का।
अरे भैया, जब कहते हैं ना कि बच्चा जब रोता नहीं तो माँ दूध भी नहीं पिलाती है। दलित समाज में कोई डिमांड है क्या?
हम्म।
इतने बड़े बड़े संगठन पार्टी चल रहे हैं, करोड़ों अरबों चंदे जा रहे हैं, उनके ऊपर से कोई इस, इस इशू पे है, रोजगार पे और शिक्षा पर कोई डिमांड है? जब डिमांड ही नहीं तो कौन तुमको पूछेगा? अब तो वोट भी तुमसे नहीं मांगेगा, अब हटो भागो, तुम जहाँ वोट देना दो। तो जो वोट का बार्गेनिंग पावर था, अब जात जात की पार्टी बन गई, तो पता है कि राहुल नाथ किसको वोट देगा, तो हम तुम्हारे पास क्यों जाएंगे? अपना जाके अपना एजेंडा खुद ही कर लो फिर। इसीलिए समाज को जागना पड़ेगा, प्रेशर बिल्डअप करना पड़ेगा। जात जात के लड़ाई खेलोगे तो बटोगे तो कटोगे,
बटोगे तो कटोगे। तो मतलब ना ही तो इस देश के शेड्यूल कास्ट की वोटों की ज़रूरत पक्ष को है और ना विपक्ष को है।
कुछ नहीं है। ये अपने बर्बाद कर लिया है, ये अपना जो है ना नशा में, राजनीति के नशा में अपने बर्बाद कर लिया। Hindu राष्ट्र का पालकी ढो रहा है सब, कोई प्रत्यक्ष रूप से ढो रहा है, कोई अप्रत्यक्ष रूप से ढो रहा है। तो हम तो समाज को हम आगाह कर रहे हैं कि देखो ना, दलित चिराग पासवान है, मांझी है, अठावले है, तमाम लोग क्या कर रहे हैं। ओपी राजभर बहुत भाषण देते हैं, तो ये लोग क्या कर रहे हैं, पालकी ही तो ढो रहे हैं ना। और इस पालकी में जो है ना, बाकी आम जनता, सोच लो क्या होगा तुम्हारा। कोई भी सरकारी स्कूल में बच्चा भेज रहा है गांव में, क्यों नहीं भेज रहा है? ये कोई नेता के विमर्श में है कि दलितों के लिए हॉस्टल होना चाहिए? बाबा साहब के नाम पे राजनीति करते हो, ढेला नहीं पड़े हो बाबा साहब को। बाबा साहब के साउथ बोरो कमेटी से लेकर छप्पन तक आ जाओ, उनके सारे मैनिफेस्टो, ज्ञापन तमाम में शिक्षा बुनियादी सवाल है। हायर स्टडीज़ उन्होंने लिखा है कि जाति भेद हो सकता है, ख़त्म भी हो जाए, लेकिन गुण भेद बने रहेंगे।
हम्म, गुण भेद बने रहेंगे।
इसलिए दलितों को हायर स्टडीज़ में जाना चाहिए, बढ़िया एजुकेशन लेना चाहिए। अंबेडकर का कौन सा आइडिया लोग पढ़ा है? खाली पीएम सीएम बनेंगे यही पढ़ा है। अंबेडकर साहब ने कभी क्लेम किया है, कोई दावा किया है कहीं कि हम देश में सरकार बनाने जा रहे हो? तो सरकार से निगोशिएट करते थे कि भाई हम सम, हमारे समुदाय के लिए सब डिमांड है, देख लो। तो फ्री शिप कब आया था? लॉर्ड लिनलिथगो के समय scholarship दलित को फ्री शिप आया था और वो कंटिन्यू रहा। बाबा साहब के जाने के बाद भी जो सरकारें रही कंटिन्यू रखी ना, बढ़ाती रही उसको। अब कहाँ नहीं मिल रहा है? ये सवाल पूछो।